नमस्कार, मैं इस्लामुद्दीन खान, आप देख रहे हैं prahar times. विदेश मंत्री Susma Swaraj ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में पाकिस्तान पर जमकर निशाना साधा। Susma Swaraj ने पाकिस्तान को आतंक का सबसे बड़ा चेहरा बताया। विदेश मंत्री ने कहा, 9/11 का मास्टरमाइंड तो मारा गया, मगर 26/11 का मास्टरमाइंड अभी भी खुलेआम घूम रहा है। 26/11 का मास्टरमाइंड हाफिज सईद आज पाकिस्तान में चुनाव लड़वाता है और रैलियां करवाता है और भारत को सरेआम धमकियां देता रहता है। मगर सबसे खुशी की बात यह है कि सारी दुनिया पाकिस्तान के आतंक के चेहरे को पहचान गई है। इसीलिए एफएटीएफ ने टेरर फंडिंग के लिए आतंकवादियों को आर्थिक सहायता देने के लिए पाकिस्तान को निगरानी की सूची में रखा है। Susma Swaraj ने कहा, अमेरिका के इतिहास में 11 सितंबर 2001 की घटना सबसे बड़ी आतंकवादी के रूप में जानी जाती है। इसलिए अमेरिका इस घटना का मास्टरमाइंड ओसामा बिन लादेन को मानता था और उसे पाकिस्तान के एबटाबाद में अमेरिकी सेना ने मार गिराया। विदेश मंत्री ने कहा, हमने खुद 9 दिसंबर 2016 को पाकिस्तान जाकर कॉम्प्रिहेंसिव बायोलेटरल डायलॉग की शुरुआत की थी, मगर इसके 3 हफ्ते बाद 2 जनवरी की रात पठानकोट एयरबेस पर हमला कर दिया गया। पाकिस्तान दोस्ती की आड़ में पीठ पर छुरा मारने वाला काम करता है, इसलिए पाक से बातचीत की कोई मतलब नहीं होती। तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.